Let's move on. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है FPSC पॉइंट ऑफ व्यू से। अक्सर एफपीएससी जनरल साइंस के अंदर से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करता है वो इसी टॉपिक से करता है। तो Electrical Properties of Materials, ये एक बार समझ लीजिए, इंशाल्लाह पूरी ज़िंदगी आपको ये चीज़ याद रहेगी। तो electricity is a very fast moving electrons. It is the most popular form of energy and it can be easily converted into all other kinds of energies. ठीक है, तो जैसा कि हम जानते हैं कि बिजली जो है वो बहुत तेज़ी से, you know, बहुत तेज़ी से सफ़र करती है। ठीक है, मूविंग इलेक्ट्रॉन्स हैं, फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो it is most popular form of energy. अगर सब एनर्जीज़ को हम देखें, कोल एनर्जी को देख लें, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स देख लें, डीजल देख लें, तो अल्टीमेटली जो सबसे पॉपुलर फॉर्म ऑफ एनर्जी है वो इस वक्त जो मौजूद है हमारे यहाँ वो है इलेक्ट्रिसिटी। ठीक है, it can be converted into all other kinds of energies. ठीक है, आप इलेक्ट्रिकल एनर्जी को दूसरी काइंड्स ऑफ एनर्जीज में चेंज कर सकते हैं। Materials can be classified into the three categories when electricity is pass through them. अब याद रखिएगा ये तीन कैटेगरीज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, डिफरेंट तरह के एमसीक्यूज यहाँ से आपसे पूछे जा सकते हैं। अब पहली क्या चीज़ है, कंडक्टर्स, दूसरी इंसुलेटर्स एंड तीसरी सेमीकंडक्टर्स। ठीक है, इन तीनों में बड़ा ही आसान सा जो, अ, फ़र्क है वो आपने याद रखना है और आपको ये चीज़ हमेशा याद रहेगी इंशाल्लाह। अब हम जब बात करते हैं कंडक्टर्स की, those materials which allow which allow the electricity to pass through them easily without much resistance are called conductors, such as metals like copper, aluminium, iron, silver, gold and their alloys are conductors. अब कंडक्टर से क्या मुराद है, जिससे बिजली पास हो जाए। अब ये मेरे जो ये टिक मार्क का निशान है ये याद रखिएगा, ये चीज़ आपको इस तरीके से आपको हमेशा याद रख सकती है। तो इसका मतलब क्या हुआ, टिक का निशान मैंने यहाँ पर लगाया है, इसका मतलब है कि जब भी कोई चीज़ कंडक्टर से पास की जाएगी तो वो चीज़ यानी एनर्जी, जब हम पॉपुलर एनर्जी की बात करते हैं, वो पॉपुलर एनर्जी हमारी कौन सी है, वो पॉपुलर एनर्जी हमारी बिजली है। बिजली जब भी आप कंडक्टर से क्रॉस करेंगे तो वो विदाउट एनी रेजिस्टेंस वहाँ से क्या हो जाएगी, क्रॉस हो जाएगी, गुजर जाएगी। ठीक है, यहाँ तक बात समझ आ गई। अब इसकी फेमस एग्जांपल्स क्या हैं, कॉपर, एल्यूमिनियम, गोल्ड, सिल्वर। ठीक है, जितनी भी ऐसी चीज़ें हैं उससे आप ये जो बिजली है ये आराम से क्रॉस हो सकती है। तो कंडक्टर्स के अंदर आप क्या देखते हैं, कंडक्टर्स के अंदर से बिजली आराम से क्रॉस हो जाती है। फिर हम बात करते हैं इंसुलेटर्स की। Insulators, those materials which do not allow the electricity to pass through them. ठीक है, इंसुलेटर्स क्या करते हैं, यानी आपको अलाउ नहीं कर सकते या अलाउ नहीं करते कि उससे बिजली क्रॉस हो। ठीक है, insulators are those which do not allow the electricity to pass through them are called insulators, such as rubber. आप देख लें, रबर में से आप क्या क्रॉस हो सकती है आपकी बिजली? कभी भी नहीं हो सकती। मीका, ग्लास, प्लास्टिक से आपने कभी बिजली को क्रॉस होते हुए देखा है? नहीं। वुड, आपने लकड़ी को कभी बिजली से क्रॉस होते हुए, बिज-, लकड़ी में से बिजली को क्रॉस होते हुए देखा है? नहीं। पेपर से कभी आपने बिजली को क्रॉस होते हुए देखा है? नहीं। तो insulators are those kind of, uh, things जिससे आप बिजली क्रॉस नहीं करवा सकते, ठीक है। तो ये हो गए इंसुलेटर्स। अब जब सेमी कंडक्टर्स कंडक्टर्स की बात करते हैं तो सेमी कंडक्टर्स में कुछ ऐसी प्रोडक्ट्स होंगी, कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जिससे बिजली क्रॉस हो जाएगी और कुछ ऐसी होंगी जिससे बिजली क्रॉस नहीं होगी, ठीक है। अब these materials which allow the electricity to pass through them only, only partially and call semiconductors such as silicon, आप देख लें, ठीक है, बहुत मुश्किल से इसमें से आप क्रॉस करवा सकते हैं बिजली। फिर जर्मेनियम एंड सेलेनियम, ठीक है। तो ये तीन टाइप्स हो गई, तीन कैटेगरीज हो गई किस चीज़ की, Electrical Properties की। Let's move on. Most important MCQs. अक्सर आपने मेरे जितने भी लेक्चर्स अब तक इस बैच के अंदर हो चुके हैं आपने देखा होगा कि मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट मैं अक्सर एमसीक्यूज़ डालता हूँ। उसकी वजह ये होती है कि आपके लिए आसानी हो जाए। समटाइम्स यही क्वेश्चंस जो हैं वो रिपीट हो जाते हैं एग्जाम्स के अंदर, जो कि you know आपके लिए फ़ायदा हो जाता है। तो वन बाय वन देख लेते हैं। Wind energy is the dash energy, बता चुका हूँ, काइनेटिक एनर्जी है। मैंने आपको पढ़ाया ना, विंड एनर्जी, विंड मिल से जो बिजली हम तैयार करते हैं इसको क्या कहा जा सकता है, इसको काइनेटिक एनर्जी कहा जा सकता है। अच्छा, which of these is not form of energy, अब बताना है कि इसमें से कौन सी जो है वो फॉर्म नहीं है एनर्जी की। तो हीट आप जानते हैं, heat is the form of energy, ठीक है, हमें कोल से भी मिलती है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट से भी मिलती है, इवन आपकी इलेक्ट्रिसिटी से भी आप हमें हीट हासिल कर सकते हैं। फिर लाइट है, लाइट जिस तरह के सोलर एनर्जी के हवाले से मैंने कॉन्सेप्ट बताया, तो light is in also form of the energy. तो हमें पूछा क्या जा रहा है कि which of these is not a form of energy, तो इलेक्ट्रिसिटी भी फॉर्म है एनर्जी की। तो टेम्परेचर एक वाहिद चीज़ है इन ऑप्शंस में जो कि क्या है, जो कि एनर्जी की फॉर्म नहीं है, ठीक है। उसके बाद question number three, potential energy means what? Potential energy means due to position of object, due to the position of object आपकी क्या होगी, पोटेंशियल एनर्जी कहलाएगी। अच्छा, the unit of energy in SI units is, हम ऑलरेडी पढ़ा चुके हैं आपको, मोस्ट कॉमन, uh, जो मेजरमेंट यूनिट्स है उसमें पढ़ाया था मैंने आपको। The unit of energy SI, SI unit क्या है एनर्जी का, तो वो जोल है। अच्छा, उसके बाद energy possessed by water in dam, dams में वाटर है ऑब्वियसली, ठीक है, क्योंकि मैंने जैसा बताया पोटेंशियल एनर्जी क्या है, यहाँ पर आप देखिएगा due to the position of an object is known as what, is known as potential energy. तो energy possessed by a water in dams, क्योंकि मूविंग ऑब्जेक्ट है ना, अब पानी क्या है, मूविंग ऑब्जेक्ट है, फ्लो करता है ना, ठीक है, और पानी जब फ्लो करेगा ऑब्वियसली ये क्या कहलाएगा, पोटेंशियल एनर्जी कहलाएगा, ठीक है। Let's move on, the commercial sources of energies are, ठीक है, कमर्शियल सोर्सेज क्या हैं एनर्जी के, ठीक है, वो देख लेते हैं। तो आप देखेंगे फॉसिल फ्यूल्स, जिसमें मैंने आपको पढ़ाया पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, कोल, ठीक है, hydro power and nuclear energy, all are the examples of what, commercial sources.
अच्छा, which form of the following is not a conductor? हमने बताना है कि कंडक्टर इसमें से कौन सा है। अब मैं आपको डिटेल से पढ़ा चुका हूँ तीन categories, conductors, semiconductors and insulators. Conductors are those जिसमें से बिजली क्रॉस हो जाती है, कोई रेजिस्टेंस नहीं होती। फिर इंसुलेटर्स आर दोज जिनमें से बिजली बिल्कुल भी क्रॉस नहीं होती, ये कंप्लीटली रेजिस्टेंस होती है, ठीक है। फिर सेमी कंडक्टर्स आर दोज थिंग्स जिसमें से बिजली तो क्रॉस हो जाती है लेकिन उसको रेजिस्टेंस का सामना रहता है। तो आप एल्यूमिनियम देख लें, गोल्ड देख लें, ग्रेफाइट देख लें, ये all are what, all are which of the following is not a conductor. तो सब के सब इनमें से कंडक्टर जो है नहीं, नहीं है, ठीक है। ऑल आर कंडक्टर्स, इनमें से हमने क्या बताना है, which form of the following is not a conductor. तो हमने देखना है कि इनमें से कंडक्टर कौन सा नहीं है। तो हमें तीन ऑप्शंस में नज़र आ रहा है कि एल्यूमिनियम भी कंडक्टर है, गोल्ड भी कंडक्टर है, ग्रेफाइट जो कि पेंसिल्स वगैरह में आपने देखा होगा, अक्सर केमिस्ट्री की लेबॉर्ट्रीज में आपको एक, आ, एक तजुर्बा करवाया जाता था, जो सिक्का होता था पेंसिल का वो ग्रेफाइट कहलाता है ना, तो उसमें से दिखाया जाता था कि देखो उसमें से बिजली क्रॉस हो रही है, ठीक है। वो एग्जाम्पल्स थी कंडक्टर्स की, ठीक है। तो ऑल आर कंडक्टर्स, इनमें सारे के सारे कंडक्टर्स हैं। Let's move on. Question number 8. The resistivity of the conductor depends upon what? It depends on the type of a material. कि आया वो आयरन है, एल्यूमिनियम है, ग्लास है, रबड़ है, तो ये सारा डिपेंड करता है किस पर, टाइप्स ऑफ अ मटेरियल पर। अच्छा, some substances are good conductors of electricity, both the solid and liquid states. The substance are generally what? General, generally they are metallic substances, ठीक है। उसके बाद question number 10, which is the best conductor of electricity. तो ऑप्शंस में हमने देखना है बेस्ट कंडक्टर कौन सा है। कंडक्टर्स तो हालांकि सारे के सारे आपको यहाँ पर नजर आ रहे होंगे कि सब में से बिजली क्रॉस हो सकती है, लेकिन आपसे पूछा जाता है कि बताएं बेस्ट कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कौन सा है। तो आप इन ऑप्शंस पर जब गौर डाल करेंगे तो सिल्वर वो है बेस्ट कंडक्टर है, इसमें बड़ी तेजी के साथ आपकी बिजली क्रॉस हो जाती है, ठीक है। Let's move on. Question number 11. In ACSR conductors, the insulation between aluminium and steel conductor is not insulation is required. No insulation is required. Insulation उसमें required नहीं है. Question number 12. Insulating materials have the functions of what? Have the functions of preventing a short circuit between conducting wires. ठीक है, ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ. अच्छा, resistance of an ideal insulator is what? In, infinite उसमें जो है रेजिस्टेंस मौजूद होता है, ठीक है। अच्छा, cork is a good insulator because it has, cork क्या है, पोरस बॉडी। कॉर्क जो है, कॉर्क में से आप ये क्या है, इंसुलेटर है। इंसुलेटर क्या चीज़ होती है जिसमें से बिजली क्रॉस नहीं होती, तो इस वजह से पोरस बॉडी जो है वो क्या है, is a, is, is a good insulator because it has a porous body. अच्छा, सेलेनियम इज अ सेमीकंडक्टर, ठीक है, selenium is dash conduct semiconductor, तो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, ठीक है। उसके बाद question number 16, the best conductor of heat among liquids are water, नहीं, मर्करी, ईथर या अल्कोहल। तो इन सब में से क्या है बेस्ट कंडक्टर हीट का कौन सा है लिक्विड में से? वो मरकरी है। आपने देखा होगा वाटर भी यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा लिक्विड है, ईथर भी एंड अल्कोहल भी, ठीक है। Which of the following is a good conductor of heat but bad conductor of electricity? वो है मीका। ये भी अक्सर एफपीएससी के एग्जाम्स में आपसे पूछा जाता है। उसके बाद हम पढ़ लेते हैं which of the following materials is best conductor of electricity, तो copper is the best conductor of electricity. अच्छा, metals are good conductors of heat because, because their atoms collide frequently. इनके जो एटम्स हैं वो आपस में you know टकराते रहते हैं फ्रीक्वेंटली, इस वजह से। A wire having a very high value of conduct, uh, conductance is said to be what? Is said to be a good, very uh, good conductor, very good conductor. A wire having a high value of conductance is you said to be a good conductor. Question number 22, which of the following is a non-metal is not poor conductor of electricity? तो क्या है? सेलेनियम, ठीक है। Let's move on. ये आज का हमारा लेक्चर था जनरल साइंस का, लेक्चर नंबर 3। और आप जानते हैं ना कि ये सब जो हम पढ़ा रहे हैं आपको, इससे हम मॉक टेस्ट भी आप लोगों को कंडक्ट करते हैं, ठीक है। तो इंशाल्लाह ग्रुप के अंदर आपको बता दिया जाएगा कि आपका हम मॉक टेस्ट कब कंडक्ट करवा करने वाले हैं। और एक और चीज़ आपने याद रखनी है कि प्लीज़ मॉक टेस्ट को आपने सब ने अटैम्प्ट करना होगा जब भी लिया जाए, ठीक है। तो मॉक टेस्ट अल्टीमेटली ये आपकी वाहिद एक ऐसी मेजरमेंट टूल होती है जिससे आप अपनी परफॉर्मेंस को इवेल्युएट कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं इंशाल्लाह कल एक नए लेक्चर के साथ। जब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।